इखिसकाय आवाज और वाइब्रेशन की इस तरह सी उपर जाता नमस्कार अपनला देख्छेन खबरे घंटा शंगेरो एची आमी ओडबीता इती बाचे खबर देख्छेन जोक राखोन खबरे घंटा परदाए आशुन देख्छेन आजकेर बीशेश खबर हीमालायर बिभिन्न जनो जातीर बाद्दो जन्त्रो अ मुखोष ने उन्नो रको म्यूजियाम बाग जोक राए हीमालाय पाहरेर बिभिन्न प्रांते छोरिये रोएचेन बिभिन्न जनो जाती प्राकृतिक पोरिबेशे संगे जुद्धो चालिये सेषअब जणो जातिर ननान संष्कृती तोईरी होए छे हिमालय आएर बिभिन्नो प्रान्तेरोइ छे बिभिन्नो मुखोष बिभिन्नो रकुम बाद्धो जन्त्रो बच्छोरेर पर बच्छोर धोरे चोले आश्ची हिमालायर शेशब जनो जातीर विभिलनो संस्किती एर मुद्थे बहुकी छोवाबार हारीयो जेते बोशेचे ताई हिमालायन हेरिटेज रिसर्च एन डेवलाप्मेंट सोसाइटी ए शांश्किती शंग रखोनेर अंगो हिशेबे शिलिगुडी महकुमार बागडोग्राते खुले छे हिमालाया वर्ल्ड म्यूजियाम बागडोग्रार भुट्टा बारिश ए म्यूजियामेर रोएचे 455 रको मेर बाद्दो जंत्रो 800 रोबेशी मुखोष तार्शंगे 99 शामोग्रियो रोएचे एई सब निये गवेशना धोर्मी काज चालिये जवा गवेशक डक्टर ओम्प्रकाष भारोती जानाचेन आगामीते बागडोग्राते चार एकर जोमीरो पोर एए म्यूजियामेर पुरिशर आरो ब्रिध्धी पेते चोले छे बिश्षेर बिभिन्न प्रांतेर पर्जटक देरकाचे आकोर्शुनियो बिशाय बुस्तु होए उठ्छे ए म्यूजियाम डक्टर ओम्प्रकाष भारोती एकज़न ओधापक बैतिक्रमी काज करार जो नेतिनी राष्ट्रपोती पुरोषकारो पिये छेन हिम्यालायर बिभिन्न प्रांते तार अशोंखो गुनमोग्धो भक्तो छोरिये रोएछेन आदीम जनोजातीर संश्किती बाची राखते तार अशामान्नो प्रयाश एकटित द्रिष्टान तो बला चले शिली गुडिर उन्नो धुपत कल्चराल और्गनाईजेशन तोरोफे शोमाश अन्नाल चक्रबोर्ती जुई भट्टाचार्जो शोंचिता भट्टाचार्जो प्रोमुखो डॉक्टर ओम प्रकाश भारुतीर एई ब्याति क्रोमी प्रयाशे भुवशी प्रोशोंशा करे क्या है में इसके लिए कभी भी आप जब मांग्सिक रूप से आप कभी भी परिशान होते हैं में के लिए तो पूरी हमाले रिजन में यही जो है बॉल जो है उप्योग में लाता है आप देखिए इसका आवाज और वाइब्रेशन की तरह सी उपर जाता है जब कभी भी हमारा कंसंट्रेशन खराब होगा इसमें अलग तरकी किर्किराहट की आवाज आएगी कंसंट्रेशन ही हमारे ध्यान को और मन को शांती प्रदान करता है इसे लिए वो बहुत ज़रूरी है यह पूरी हमाले वी जिन में इसका उप्योग जो है वो मेडिटेश के लिए मेडिटेशन दौल के नाम से यह कामेरा आएगा है इसे कुछ ट्राइग करती है है तो मारे शिव अनिक्तर भारें दा ता दिव्टेशन देवलप्नेंट सुसाइटी एक इंटरनेशन एंजियो है जो मूलता है जो इंडियन हमारे इन स्टेट्स है उसके अलावा तिबथ है भोटान है इस सित्र में जो इंडिजीनियस नॉलेज है देश ज्ज्ञान है कल all करती है हमारा सिलोगन आप जो सुलोगन और मूटो है सेव दा निचर काल्चव और एडिवेंचेर हीमाले का जो एडिवेंचिर है वह फूरी दुनिया को अपनी और आककर्शिट करता है खिंचता है और यही एडिवेंचर मनुष्या को जीवन में आशावान बनाते है ज प्रांस्कृतिक विविधिता है, वह भी पूरी दुनिया में एक अलग तरह से जाना जाता है, तो हम जो ये हमाले वर्ड म्यूजियम बना रहे हैं, मूल डूप से ये हमारा कलेक्शन सेंटर है, छोटा सा, जहां कि हम आर्टिफेक्ट का जो है, वो कलेक्शन किये है, मूल ड इस तक एक बहुत विशाल म्यूजियम जो है, वो बन करके तयार होगा, जैसा कि आप यहां इस कलेक्शन सेंटर में देख रहे हैं, हमारे पास हिमाले रीजिन से अबाउट 465 मूजिकल इंस्टुमेंट्स, जो यह सारे आप मूजिकल इंस्टुमेंट्स इसमें आप देख सकते हैं, गैल्डी में लगे हुए हैं, और अबाउट 800 मास्क ओर्नामेंट्स, और दूसरी जो कला वस्तुएं हैं, चाहे वो अगरे कल्चर से रिलेटेड हो, या जीवन से जुड़ा हुआ हो, उनका संग्रह जो है, यहां किया गया है, इसके अलावा जो मूजियम का मून रोल है, कि मूजियम जो है, यह हमारे परंपराओं का भविश्य है, फ्यूचर अप देटिटिशन, और हबस अप देटिशन, यह एजुकेशन का हब है, यह जुकेशन से ज खास करके एजुकेशन में जो बारज सरकार के नेस्नल एजुकेशन पॉलिशी आई है, उसमें देखेंगे कि चाहे वो भर्चुल मुजियम्स हो, चाहे वो प्रतक्च संग्राले हो, वो सब के लिए हनुशंशा की गई है कि बड़े अस्तर पढ़िया चीज जो है वो बनना चाहिए और इसका प्रसार जो होना चाहिए, इसी करम में यह जो मास्क आप देखेंगे, यह में जो मुजिकल इंस्टुमेंट्स है, यह सत्संग यह लेप्चा लोगों का एक बहुत ही महत्पुण बादी जो है वो यह है, यह धैंग्रो जिनका एक तरह से शैमनिजम जो ह उसमें भी इसका तंत्र विद्या में भी इसका प्रियोग होता है और मौनिस्ट्री में भी यह बजाए जाता है, यह गाईने सारंगी है, बहुत महत्पुण है पूरी मतलब नेपाल और हिमाले जीोन में गाईने जो गंधर्ब कामुनिटी है, उसके दोरा इस सारंगी को वह बजाते हैं और गाईनी गीत को कहलाता है ये जो हमारा ये चनीक्षन है ये तिबत से है और मूल रूप से वहां की जो देवता है उनको इसमें जो है वो देवता है अलग-अलग एक्स्प्रेशन है लव बुद्धा वहां है अमाहताल की मुर्ती है दरुदा है हम जब इन हमारी ही जीवन का, हमारी ही अलग-अलग जिये गए च्छन का और हमारी ही भावनाओं की अभिविक्ति इसमें कहीं ने कहीं अलग-अलग रूपों में दिखता है, मानव जितना उद्दात दिखता है, जितना सौफ्ट दिखता है, उतनी कुरूरता भी उनकी मन में जो है, व इसमें बताया गया है इनकी चेहरे को अगर हम ठीक से लेखें तो इसमें जो नवरस की अभी लेखती है तो किस तरह एक कलाकार ने कास्ट में मनहरें लक्री में नवरस की परिकलब नाथ की है इनके अजर हम इस भाग को ढर्टिकेंky ि ज Pan neighborhoods आठो को देखें नेतर यहां है जो वो आँख छुपी हुई है और फिर आँख को देखें तो बिलकुल ये हस्ते हुए हासरस में हो जाते हैं फिर इनका चिहरा किस तरह से भायानक और रोदर रूप में आ जाता है और ये सारी आग की लपटे हैं तो जो बुद्रिजम है उसमें कंसेप्ट है महाकाल का कंसेप्ट ये है ये कहते हैं कि मनुष जब चुकि अलग-अलग तर्म करते हैं अलग-अलग तरह की जीवन को जीते हैं तो वो सारी विद्रुपताएं हमारे शरीर में आती हैं चुकि आप अच्छा काम नहीं करते हो इसलिए हम इस तरह से दिख रहे हैं हमारे श तो यह कहते हैं कि आप अच्छा कीजिए समाज के लिए आपके देवता भी अच्छे और खुबसूरत दिखेंगे हम भी शांत हो जाएंगे तो बहुत बड़ा मैसेज है कि जीवन की और मानव जीवन की जितनी भी कठनाई है बिदुपताएं है वो सब को इनकी जो देवता ह होई अपने शरी में ले लिया है और उसी के खिली इस माक्स में है जब बुद्ध抓्म मैं पूजा की जाती है यही बात बहुत रेर है इसके लिए आपने देखा होगा कि यह खास करके जो मॉनेस्ट्री है उसमें इसको मात्मा का प्रारते हैं और यह यह जो है यह मेडिट एक तरह से यह हमाले की ब्यूटी ही नहीं जो इनकी डायवर्सिटी है और अलग अलग तरह से गर हम देखते हैं तो वहां के समाज को वहां की वहां की दिखाने के लिए जो है इस मास्क के माधियम से मुझकल इंस्ट्रुमेंट के माधियम से ये भोटान का जो च्छम नर्त होता है उसमें उसने एनिमल मास्क जीतने हैं इसमें जो भी मास्क लगे हुए है एनिमल का मास्क खास करके जो भोटानी परंपरा है भोटान में हमें देखने को ज्यादा मिलता है इस तरह का मास्क इनका भी महत वहां के लोकनाट कों में होता है इसी तरह से ये जो सिल्क रूट है हमारा जो waves rootperине शी तेंस जो बरतन है बयोग लाए जाते थे दें etc इसमें पशुवी है birds है अनिबल्स है और human beings जैसा इसका चेहरा है, मतलब ये मानव की ही अलग-अलग आंतरिक रूपों को प्रगट किया है इसमें, कि हम ऐस तरह से हम, कई तरह से, हम दिखते तो बिलकुल, चुकि हम चालाग हैं और हम अपने दिमाग से काम लेते हैं, तो इसलिए हम बेहतर दिखते हैं, लेकिन हमारे भीतर जो है ये विविध रूप जो है इस तरह से है और बुद्रज्जम में ये कंगलिंग इसको हम कहते हैं, आप देख रहे हैं फिमर जो एक हड़ि है मानव की, उससे ये जो है बनाया जाता है, ये फूख वाध है, इसको फूख करके ये जो है, ये बनाते हैं, ये ये ग्याल इसको बजाते हैं और जितना भी इस तरह से लगडाख हो चाहा हो कश्मीर हो चाहा हुआ रुनाचल प्रदेश हो हमाले इंचल में खास करके जो बहुत समाज और वहां की जो लोग गीत परमपरा है उसको बजाते हैं और एगें इनके यहां जो यह ग्यान और विद्या की दे महाकाल का एक अलग रूप है यह तिबत से यह मास कलेक्ट किया गया है यह वहां से आया है तिबती बुदिज्जम जो है वहां से यह मास काया हुआ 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 है तरसल हिमाले जो हम कहते हैं और पूरी हिमाले की जो संकल्पना करते हैं तो वहां मास लेविल पर जो वैदिक धर्म को मानने वाले लोग हैं, उनकी वीजार धाराएं हैं, इसलिए इस मास्क में कुछ तो शैमिनिजम के लिए, तंत्र विध्या के लिए, और कुछ मास्क जो है वो पॉफॉमिटी मास्क है, जिसको पहन करके लोग पॉफॉम करते हैं, उससे जुड़ा हुआ कुछ रिचुल्स से किवल जो सेमिनिजम से जुड़ा हुआ है उस तरह के मास्किस में हैं लाफिंग गुद्धा तो हम लोग उससे सब लोग उससे ही हैं यह सारा सेक्षन जो है वो भुटान से मैंने कहा था कि एनिमल्स और हुमन को एक साथ जो है उन्होंने लगा करके जो ह है वो दिखाने के कोशिश के है वहां के रिलिजिन में वो है और इसी तरह जो वैदिक या हिंदू डेवी देवता है उनके मास्क आप यह गन्पति है यह हुन्मान है यही मतलब एक तरह से हिमालियन ट्रेशन में है इसी तरह से आपको इधर रावन का मास्क देएगा इस जो है यह काली का मास्क यह सारे जो हिमालियन फूट हिल्स में उस इलाके में जो है यह अलग-अलग मीनी के साथ अलग-अलग परंपाओं के साथ यह सारे मास्क जो है वो पाये जाते हैं वहां हिमालिय एंचल में तो दरसल यह जिदने भी बॉक्स यहां रखे हुए है इस और इस कलेक्शन को इंजवाई भी करते हैं. मास्क म्यूजियम तो नॉर्थ पंगल नॉर्थ इस्ट में और नहीं है? मास्क म्यूजियम इंडिया भारत में आईजीन सी ने बहुत पहले कोशिश की थी, लेकिन वो उसको भी मेंटिन नहीं रख पाए. पूरी भारत में अगर देखें तो एक ही मास्क म्यूजियम है और अच्छा है कि यह सारा हम लोग कई लोग हमसे सवाल करते हैं कि आप तो देश भार में काम करते हैं लेकिन नॉर्थ विंगोल में ही आकर के या इस तरफ ही आकर के दरसल यहां की कल्चिरल डैवसिटी और जि इसी तरह हम लाटागूरी में, सौनाडा में और गैंटॉक में तीनों जड़ह हमारा काम चल रहा है एक जगार्ड वॉर्ड वर्ड की सारी ट्वाइजर प्पेट्स को हमने इसको लेके हम इधर सु लगाडा में एक म्यूजियम कर रहे हैं अधर दोर्स में इतने लोग आते हैं गेंड़ देखने आते हैं शेड देखने आते हैं जंगल देखने के अलावा जो हां की संस्कृती है और समाज है उसको भी देखना जिरूरी है तो लाटागुरी में भी हमने एकवाइर के हैं, वहां भी एकम बड़ा म्यूजियम बना रहे हैं, जो लोग आये और डॉर्स की चीज़ों को वहां लोग देखें, वहां बड़ा अपसोस है कि आप ठीक है, जानवर देखें, जंगल देखें, लेकिन वहां जो समाज है, सोसा कभी-कभी हम चाहते हुए भी वह एक्स्प्रेशन नहीं दे आता है हमारे चेहरे में, जो मास्क में अस्थाई रूप से हमें जाता है, तेखिए फियर का काउंटर करना भै, हमारे जो बच्चे आते हैं कि कभी-कभी इनको डड़ लगता है, क्योंकि ज्यादा तर मास्क ज फियर को हम देखना नहीं चाहते हैं, तेकिन जो मनुष लगातार फियर को देखा हुआ होगा, उस एक्स्प्रेशन को फिल किया हुआ होगा, वो फियर का सामना भी बड़ी मजबूती से कर सकते हैं, और वो निश्रित रूप से भाय मुक्त होगा वो समाज और वो हव्यक् जो हमें साब फियर को काउंटर करता है, तो इस तरह जीवन के लिए बड़ा उपियोगी है, कि किस तरह से हम फियर को काउंटर करते हैं, दूसरी बात मास्क में स्माइल भी है, खुशिया भी है, कुछ मास्क को है, यहां फुटरल से मालेज में मिलते हैं, उनको देखेंग करता है, और कहीं कहीं एक वैचारिक सघंता में वो ले जाता है, कि किस तरह से विचारों को समझना चाहिए, और जीना चाहिए, और शवन नजम में ठेरेपी में जो इस तरह की, देखें, हमारे देश में जो सबसे बड़ी समस्या है, mental health को कभी सोचा ही नहीं गया, कि क्या हम मानसिक ग्रुप से भी बिमार होते हैं, मानसिक ग्रुप से भी बिमार होना भी चाहिए लोगों को, आप उसको पागल कह देते हैं, नहीं, मानसिक ग्रुप से भीमार होना पागल नहीं हो सकता है, चैकि इतनी सारी बिद्रुपतारों को जहलते हैं, इतनी सारी संगर्स क जाना चाहिए, समाज में, पड़िवार में हो सकता है, मैं ही उसमें से एक हूँ, मेरे बच्चे एक हो सकते हैं, मेरे फ्रेंड ही हो सकते हैं, तो इसमें भी mental health के लिए भी अलग-अलग अवस्थाओं को, अलग-अलग motions को देखना जरूरी है, अलग-अलग emotions में जाना जरूर का, यानि हमारा और आपका अपना expression है, तो इस तरह से भी इन चीजों को हमें, मतलब जो है, वो समझना है और लेना है, यह बहुत जरूरी है, इसलिए आज करोना के टाइम में भी यह आपको निशीत रूप से जब उसको आप लागातार देखे, ब्रहमन करें, सोचे, तो आपको मानशिक निजाद दिलाता है, और आपको मजबूती प्रदान करता है, सामने तो दुर्गापुजा फेस्टिवेल आ रहा है, तो इस टाइप का मुजियम को देखने लोग तो बहुत कुछ देखने में निकलेंगे टूरिस्ट लोग आएंगे बाहर से, इस टाइप का मुजियम मस्क मुजियम देखने के लिए टूरिश्ट लोगों का मौन में एक, आपकोल यहां जो रूर्ल टूरिजम और हमेश्टे के साथ हमारा पूजा के समय तक लगता है कि हमारा लाटगूरी का म्योजियम भी जो है, वो नशित रूप से हम शुरू हो जाएगा, देखे, लगता है ये काम, मुझे लगता है ये बहुत बड़ा काम नहीं तो बहुत चोटा काम, आप शुरू करिए न, तो समाज आके खुद हाग बढ़ाता है और जूड़ जाता है फिर काम आगे चला जाता है, या दाईत के बड़ सरकार का नहीं, सबसे पहले समाज का होना चाहिए, समाजिक सेंसिबिलिटी होनी चाहिए, तब जाकर कि ये चीज़ आता है, कला है, अब कहा जाता है, बड़ी स हमें उसे कहीं कहीं दिखाना ही पड़ेगा अब कब से शुरू की यह साल हो गए थर्टी येर्स हो गए मतलब नाइंटी वन नाइंटी टू से हमने ये कलेक्शन जो है सुरू करिया और लगातार हम बोटान में नेपाल में तिबत में जो हिमाले का इंडिजी ये स्मॉलर सिस्टम है और जो वहां के रिवर्स है जो फ्लोरा और फुना है उसको लेकर लगातार मिमर्श बनाते हैं और कु का है मेरा कुछ अपना नहीं है हम कुछ कुछ करते हैं सब मिलकर के दर करेंगे तो यह आगे बढ़ेगा कोई इंट्री फी यह पर तो नहीं है ने इसके अलावा हम मास्क मेकर्स हमारा जो बड़ा कैंपस है अभी तो बरसाथ में बन था भी अप्टूबर से वहां तार शा अभी हमें सब्सक्राइब तो नहीं फो पी तो इस फिर को बन उनको रुजगार देते हैं इवाज एवज में आख बनवा तो नहीं हम हमार बड़ा को कुछ तक इस बहाने हमें जो मास्क मेकर है पुरे लोग भी मिल गए उनसे भी हमारी भेट मुलाकात हो ऊगे है कि तैसे मुजियम कितना साल हुआ तो एर वा है? मुजियम है अभी मुजियम दरसर इसके लिए मुजियम नहीं वो राजबाडी है राजाओं का धर है किस तरह कौन से राजा हम पेश आशन किये? कौन सा मुकुत पहन के? कौन सी तल्वा कैसा उसका कॉस्ट्यूम था? ये सारी बाते ज्याद आहां कहीं गई है कॉमुनीटी म्यूजिएम का कंसप्ट हमारे देश में नहीं। समुधाय का म्यूजिएम, समाज का म्यूजिएम… जिस समाज में हम रहते हैं यह North Dalas है, यह De VA उस समाज का म्यूजिएम क्या होगा हुँ उस समाज हमें नहीं दिखता है यह बहुत ज़बुरी है तोयर करने के लिए कितना खर्च भी तरह होता है। अब हम चुकी जब जब हमारे पास पैसे कुछ-कुछ भड़ते गए तो हम करते गए तो इसलिए को एकुरेट इस तरह से गॉप्मेंट का कुछ फांड नहीं है। गॉप्मेंट का कोई स्पेशल फंड तो नहीं है। मास्क के लिए वाक्शॉप्स के लिए या फिस्टिवल ग्रांट सब जो मिलता रहा। उसमें सेविंग करकर के करकर के हम इसको करते रहें। फिर हमारे मेंबर्स हमें बहुत कंट्रिव्यूट करते रहें। अभी यहां हम क्राफ्ट का एजुकेशन देते हैं। सिलाई कटाई का कॉस्टम जैन का चायबागान के जितने ही हैं। गरीब जो आदिवासी महिलाएं उनके लिए आज ही हमारा मीटिंग था। करीव देर सो लोग आते हैं यहां को बगल में हमारा सिलाई कटाई सेंटर उसे कुछ फीज नहीं लेते हैं। अन्ना गर्मेंट से हम कोई ग्रांट लेते हैं। तो उसको भी बालेंस करके जिस जगह का मेंटन साफ सफाई वही बच्चे करते हैं। हमें कभी इस तरह से हम उसमें से लोगों को जानते भी नहीं हैं। वहां के काम करते हैं और वह चीज यहां से सीख करते जाते हैं। कितना कठा जमीन पर हैं। यह तो छे कठा हैं। लेकिन वह जो बागलोगरा एरपोट के पास है उती लेकर है। वह बड़ी जगह है। वह भी जगह हमारी डेवलिप हो गए। वह हम एक बागान उत्सब करते हैं। संबभ है कि टूर गए। नवंबर मैने में इस बार अगर अगर तीसरी लहर से हमें सामना नहीं हुआ तो नवंबर मैने में मुझे जगह पर जरूर करेंगे। पिछली बार भी हमने किया था। तो जो क्लासकल आटफॉरम के लोग होते हैं उनको यहां हम करते हैं कि लिए हमको उनको कैसे जागरित करना है। चुकि कल्चर के लिए अगर वो सीखते हैं तो उनकी पहचान भी है। दूसरा उसमें अब तो रोजगार के भी बहुत सारे आउससार हैं। खासकर कि आदिवासी और नौर्थ मिंदान का संस्कृति या आर्ट वो क्राफट बेस हैं। छो रासता दिखा दे बाकी तो आपना काम करहें रहते हैं। तरसल नहीं कहता हम कि राजा कभी दूसरा नहीं बनाता यॉकिन एक कलाकार दूसरा कला कर बनाता है. तो यह वा की पर वा सब्सक्राजु छॉक था जबादिए दो बना नहीं टो तो पीमाने लग और नहीं है तो फ्न पहले से ही, बद चाइड़ूड से ही, हमें लगता ही था कि जब आठमी साथ भी बे ये सेंस आ गई थी, कि जब हम इतिहास की पुस्तकें पड़ते हैं, तो वहाँ वह बाते नहीं है, कॉम्मृूटी कहा है, समाज कहा है, जैसे मैंने अभी कहा कि यह तो मूजियम राजबारी है, राजाओं पहति हापुद उसका मुकॉट रखा है, उसकी तलवाली रखी है, उनका कॉस्ट्यूम रखा है, लेकिन जो समाज है, सुसाइटी है उसका जो क्रियेशन है, वो म्यूजियम इंडिया में कहा है, कौन सी जिले है वो भी तो हमें दिखना चाहिए, तक कि वह राजबारी को म्यूजियम कह देना वो म्यूजियम नहीं है, अगर आप एरूप जाए तो वहां देखें लोगों न पर दिखने के लिए ही नहीं, मतलब यह है कि चाहे इदिहास हो, समाश शास्त्र हो, चाहे आपका फिलासफी हो, सब कुछ है यहाँ, और जब तक मार्जिनल सुसाइटी का इदिहास आप चीक चीक नहीं लिखते, मुखधारां उनको शामिल नहीं करते, तब तक उनके आर्टिफेक्ट को, उनकी कला वस्तुओं का संदक्षन, सीविन सुसाइटी का रिस्पॉंसबिलिटी है, सरकार क्या करेगी मुझे नहीं प अब हमने तीन दिन पहले जो माननी है, एजुकेशन मिनिस्टर है, हमने ब्राप्तो बश्यू जी उनसे हमारी बात हुई है, वो इस म्यूजियम आ करके गया है, तो उनसे हमारी बात हुई है, उनने नाश्वाशन दिया है, कि नौर्थ मौर्ण जितनी स्कूल से हैं, आप पर आपकर के कुछ देखें तो उससे तत्काला शालिए, कि उनको सोचेंगे समाज के लिए, इनका लारूपों के लिए बहुत जरूरी है तो चलिए थाए तो छिए ता जितने बजाने वाले बचाने वाले देखो तो हमारी इंदियन सुसाइटी में क्या थाए है, कि ड़ है मैं देख कर सब्सक्राइट प्राड़ को अर पर आपकी लिए, कॉस्छ पर आपके क्या रभी सिस्टिए लग यह तो कुछ ले गदाए है, यह तो चूटा बहुत बढ़ा लंबा होता है पांच मोड़ करने बजाते है इसके नेचे रहो से डांस करते हैं, कि यह कि जए कि एहां का कलचर है कि वार्ल में किसी जगह पर नहीं है तो धिफरेंट नौर्फ इस्ट में और बिलकुल संस्कृति जहां का समाज जितना संघर शींड रहेगा जिक्कि हमालिय में लाइफ बहुत टफ है वहां की संस्कृति बिविदृता जीगती जादा होगी अगर प्रकृति को आपको देखना है तो यह हिमालय और इसकी फुटिल्स का जो कल्चर है वहाँ आप देख सकते हैं तो जहां की जोगरिफी है वो कल्चर का तो पूरा का पूरा नियंत्रन उसका उसके उपर जो होता है और हमें लगता है कि एक बार दिश्टी चाहिए और फिर अभी मैं जब इजिप्सी डारेक्टर था तो हां बाद दिविती कारकर के मुजिकल इस्टुमेंट का एक हम यह बनाया और मुजियम बनाया उसमें लगबद 600 मुजिकल इस्टुमेंट और इंडिया में उतना सारा मुजिकल इस्टुमेंट एक साथ नहीं है अतो दिन मुजियम बोलती के लिए जे धारुनात अच्छी लो तार बाएदे इसे आरो अनिक ब्रिगोत और थे मुजियम देखी गेलाम एकानी हिमादियान मुजियम इसे ची आमदा अमपलकाश भारती शार एक शुन्दोर कोड़े आमदे बोजालेन प्रतुप्टा विशाय आर्तो मुखोश देखलाम आमरा एक बाद्दो जन्त्रो आरो अनिक किछु देखा शोभाग होलो एकन्तरो मुजियम शोवो कि शुनिय मुजियम अमरा 나서 भादिक शामाजिक परिस्थिते Money किन्तु एखाने आशले, शुधुम मत्रो पोरिवार केंद्रिक कोने विश्वायत्तोर ना तार उर्थेगे आरो ब्रिखत कीछु पुरो स्वमाज के बज्छा जुगेर सते जाते स्वमाजिक चिंता अधारा भाबना अनिक कीछुई आमाजेर बब्ले जाए आर प्रत्यक जुगेर शे मुखोष गुलो जानो एक एक टा स्वमाएर शाक्षी शेभाबे मुखोष गुलो एक रए रोय चे जा आमाजेर के एक टो अन्लुपभे भाप चे अर्था समाजी दिख्कुलो शांश्रुतिक दिख्कुलो आमणा देख्थे बच्ची प्रतेक्टार कमियूनिटी भलो लाख्चे एक एक टा मुखोष एक एक रखुम कथा बले आमादेर मनुषेर मोनेर मुथेर बिभीन रखम प्रतेक्रिया तो चोहते थाके बिभीन रखम मिशेटा शक्षमाजे भालो तानाई भालो, मंदो, खाराब, दुखो, आनंदो, शमस्तो किछु रख्टे मिशेरु मानुषेटा के मुखे निजेर अबयबे लुकोते पारी, कि तो मुखो शुले ते समस्तो किछु निये प्रकाष करा जिखिने राग, दुखो, इंचा, ब्हादवार्शास, निहो, माया, माभो तो समस्तो किछु खुदिये तोबा हुए छे अब अशाधन नगित गंता निये पीरेट जाची, अमी शार ओंप्रकाष भार्थी शार के, आम तुरी कृतम गंता हो धुन्रोगा जाहाची, अमन शुन दुरेक्टा आएजु अगमी तारो बरो भावे करार पोरी कल्पुना चोल छे, काच चोल छे किमर्थे, आम्रा अपेक्खाय रोएला, शुन आधा अम लाटा गुडिते, तो देख्वई एछारो आरो बरोखी छुच्छने अज़े लिएजाड़ी जालो भावे कर्याएल, शुन चीता अभर्त जालेयं, शुन चीता बाटा जालेयि अज़ी आधा वर्नाथुपद्धेगे बोल्जी, आज़के आम्रा अधा अधा थूपक थीके एक अखाने एशेचेला, ने दारकबाद ज़नो, आशोले जे टा अल्टबास धाल्पिस्तार बोलें जे community museum जे जीनिष्टा जे concept ता आम दातो आतो दिन बिभीनो जाएगा बिभीनो रकों museum देखे एशेची किन्तो एई जे community museum एई जे concept ता एठां ता एशे आके बारे अन्नो रकों मोने होलो जे आतो दिन धुरे सारेर जे आक्टा प्रोचिस्ता मुखोष, संग्रोह, एबन शेटाके दाखाबार आश्योले आमादेर चे मुने भाब जे गुलो था कि शेई भाब गुलो अनुजाई किछु किछु मुखोस तोई रिवाई चे एटा तो आशोले आमादेर मलीज भाब जेटा प्रथम थेके बिभिन्नो कल्चारेट त्रूते एटा चले एश्चे तो शेई जेजी जीनिश्कुलो आशेई बिभिन्नो रघ्कमिर मुखोस शेबं आमादेर तार शाम्गै आमादेर मोन्स शाम्परकोई जीनिश्पुलो देखे खांटाई एशे आतो भालोला चे आर से जेटा बोलें जे एकाने आमान कीछु मुखोषाल चे जेटा भयम कर तीनी खुब शुंदर भाबे साइकोलोजी ओ बुजी एई मुखोषे शांग, मुखोषगुलो शांग, एबों एई म्यूजियमे शांग जे आक्टा साइकोलोजी चे शंपर कुआ चे शेका खुब शुंदर करे आजके बोचालें, जे आमादे भेतोरेचे भई थाके, शेए भई के जोदी आमरा काउंटर करते पारी, ता होले परे शेए भई के आमरा जोई करते पारी, एखाने अनेक मुखोषा चे चे जे गो पताकोडी एबन अन्णनोदरोने काद जेखाने होचे एबन अन्णनोदरोने काल्चुरल अक्तिवीची जेखाने होचे, शेए घुमज़े भेक्टकोड। मुन्थे आमादे इंटरेस्टानी तो आजकेर एके बारे अन्नु रखुम एक्ता जायगा एशे आमादे विशन भाला लाग छे एबंग आमरा सबाई के बोजे एई जायगाद भुलो के एई जिनिशकुलो के आरो डैखा एबंग छोरिये दवा जाते कोले आरो शकुले एबंग एई काज़कुलो संपर्के तार संगे संजुक्त संस्क्रिती संपर्के शबाई जान्दे पारे कारो एई संस्क्रिती हुँचे आमादे रहके बारे अंतरेस संस्क्रिती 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 संस्क्रिती